हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। पाकिस्तान एकमात्र ऐसा देश है जहां पे खिलाड़ी अच्छा परफॉर्म करे तो भी उसे जो है टीम से बाहर निकालने की या फिर उस पोजीशन से नीचे निकालने की बात करते रहते हैं। जी हां, बिल्कुल आपने सही सुना। चौदह तारीख से पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज, पांच मैचों की वनडे सीरीज खेली जानी है और टी ट्वेंटी सीरीज जैसे ही शुरू होने वाली है, स्क्वाड भी अनाउंस हो गया, उससे पहले ही एक बार फिर से विधवा विलाप कुछ पत्रकारों का, कुछ यूट्यूबर्स का जो पाकिस्तान से ताल्लुक रखते हैं उनका शुरू हो चुका है। विधवा विलाप जैसे उनका शौहर मर गया हो, वो इसलिए क्योंकि एक बार फिर से ओपनिंग करेंगे Mohammad Rizwan और Babar Azam. जैसे ही स्क्वाड अनाउंस हुआ, मैंने कुछ पत्रकारों को, कुछ यूट्यूबर को अपने यूट्यूब पे ज्ञान पेलते हुए यह सुना कि Babar Azam को नंबर तीन पे और Mohammad Rizwan को और भी ज्यादा नीचे चले जाना चाहिए बैटिंग करने के लिए। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि फैक्ट क्या है। फैक्ट यह है कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट इतिहास में जिस तरीके से ओपनिंग साझेदारी Mohammad Rizwan और Babar Azam ने की है, आज तक किसी भी टीम के खिलाड़ियों ने नहीं की है। फिर से बोल रहा हूं, आज तक किसी भी देश के opening jodi ने वो कारनामा नहीं किया है जो Mohammad Rizwan और Babar Azam ने पाकिस्तान के लिए किया है। अब आपको आंकड़े हम बताते हैं, ऐसे अपने मन ही मन नहीं बोलता मैं, आंकड़ों के साथ मैं बात करता हूं। 52 इनिंग्स में Babar Azam और Rizwan ने बल्लेबाजी की है। 52 इनिंग्स में इन दोनों ने एक साथ ओपनिंग पेयर के तौर पे दो बार not out रहे। आपको भी पता है दो बार कब not out रहे। एक वो जब भारत के खिलाफ मैच हुआ था और एक सौ बावन जीरो हुआ था, दस विकेटों से हराया था तब, और एक मैच हुआ था शायद वो कराची का मुकाबला था, इंग्लैंड के खिलाफ 200 प्लस रन जो है चेज किया था। तो दो बार not out रही है ये जोड़ी, ठीक है। इसके बाद 2538 रन बनाए दोनों ने साथ मिलके, 2538। अगर आपको हिंदी समझ नहीं आती तो अंग्रेजी में भी बता देता हूं। 52 इनिंग्स में दो बार not out, 2538 run बनाया है, 203 रन जो है वो चेज किया था इंग्लैंड के खिलाफ, 10 विकेटों से हराया था। 50.76 यानी लगभग में इक्यावन का एवरेज है दोनों ओपनिंग पेयर का, यानी कि जब Babar rizwan बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं तो कम से कम इक्यावन रन की दोनों साझेदारी करते हैं। नौ सेंचुरी पार्टनरशिप है, नाइन सेंचुरी पार्टनरशिप है, फिर अंग्रेजी में बोल रहा हूं, और नौ अर्धशतकीय साझेदारी है, यानी 50 प्लस जो है इन्होंने साझेदारी की। टोटल 18 50 प्लस साझेदारी जो है बाबर रिजवान और Mohammad Rizwan ने Babar Azam और Mohammad Rizwan ने किया है पाकिस्तान के लिए। और ये इक्यावन का एवरेज जो है ना, टेस्ट मैच प्लेइंग नेशन में किसी भी टीम की opening jodi इनके आसपास भी नहीं है। फिर दोहरा रहा हूं, आसपास भी नहीं है। और एक बार फिर से विधवा विलाप शुरू हो गया है कि इस ग्रेटेस्ट ओपनिंग पेयर को अलग कर दो। एजेंडा फिर से शुरू हो गया है कि पाकिस्तान की हार की जिम्मेदार जो है वो बाबर और रिजवान की जोड़ी ही रहती है, क्योंकि opening jodi जो है इनका बढ़िया नहीं है। सैम अयूब, मोहम्मद हारिस को आपने ओपन करा के देख लिया अफगानिस्तान के खिलाफ, और वहां पे अभी आपने देखा कि कितनी मस्त साझेदारी जो है ये यंग ओपनर ने किया था। मैं नीचा नहीं दिखा रहा हूं, मेरा बस ये कहना है कि अगर आपको चोट लगी है चेहरे पे तो इलाज क्यों कर रहे हैं आप घुटने का? आपकी टीम की कमजोरी Mohammad Rizwan और Babar Azam नहीं है, आपकी टीम की कमजोरी लोअर ऑर्डर है, मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज है जो एक्सेलरेट करना नहीं जानते हैं, सही तरीके से बल्लेबाजी नहीं कर पाते हैं, कंसिस्टेंट नहीं रह पाते हैं। अब आप बोलिएगा कि Babar Azam नंबर तीन पर खेलेंगे तो उसके बाद जो है कंसिस्टेंट रहेंगे। अरे भैया, आपके ओपनिंग पेयर जब कमाल कर ही रहे हैं, रिकॉर्ड्स पे रिकॉर्ड्स बना रहे हैं, मैचेज एक साथ जिता रहे हैं, तो फिर आपको दर्द किस बात की हो रही है? आप अपना मिडिल ऑर्डर ठीक करने के बजाय, उस पर सवाल करने के बजाय, जो नंबर तीन पे, नंबर चार पे, नंबर पांच पे, नंबर छह पे, नंबर सात पे, नंबर आठ पे जो खेल रहे होते हैं, उन खिलाड़ियों पे सवाल करने के बजाय आपकी जो सबसे बेस्ट जोड़ी है आप उनको ही तोड़ना चाह रहे हैं। आप इस बात की गारंटी दीजिए कि सैम अयूब और मोहम्मद हारिस ओपन करेंगे तो क्या इक्यावन रन की साझेदारी पहले मैच के लिए, और वो कंसिस्टेंट हो पाएगी क्या? क्या हर पिच पर? क्योंकि आपको सिर्फ पेस वाली रावलपिंडी का विकेट नहीं मिलने वाला है। दुनिया में आप शारजहां में भी खेलेंगे, चेन्नई में भी खेलेंगे, मेलबर्न में भी जाके खेलेंगे, तो वहां पे आपको साझेदारी चाहिए होता है। Strike rate, strike rate, strike rate कब से आया भाई? वो इंग्लैंड को देखते देखते आपने स्ट्राइक रेट का जो है दिमाग में रख लिया है। कितनी टीमें हैं जिन्होंने एक सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ के स्ट्राइक रेट से कितने opening jodi है जो बल्लेबाजी करते हो। हम अपनी इंडिया का बता रहे हैं आपको। हमारे पास शायद इक्का दुक्का बैट्समैन है जो डेढ़ सौ प्लस के स्ट्राइक रेट से अभी तक बल्लेबाजी की है। सूर्या के अलावा हार्दिक पांड्या का नाम आता है, वरना सारे के सारे वन फोर्टी नीचे आ जाते हैं। किसी का भी स्ट्राइक रेट बढ़िया नहीं है, किसी का भी स्ट्राइक रेट बढ़िया नहीं है। और आपको दूसरे नंबर पे बताता हूं, बयालीस इनिंग खेली है रोहित शर्मा केएल राहुल की जोड़ी ने टीम इंडिया के लिए, एक बार not out रहे हैं, अठारह रन, एक सौ पैंसठ रन की हाईएस्ट साझेदारी की है, 46 का एवरेज है। यानी रोहित शर्मा, केएल राहुल जब बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं तो भारत को पहले विकेट के लिए औसतन ऑन एन एवरेज 46 रन की साझेदारी करते हैं। पांच अर्ध, पांच शतकीय और 10 अर्धशतकीय जो है साझेदारी इन्होंने की है। बाबर रिजवान से भी आगे नहीं है, मैं नीचा नहीं दिखा रहा हूं, मैं स्टैट्स बताने की कोशिश कर रहा हूं, जिस स्टैट्स के बारे में लोग हमेशा देखते रहते हैं, जिस स्ट्राइक रेट के बारे में हमेशा देखते रहते हैं। स्ट्राइक रेट हमेशा सब कुछ नहीं होता है, कंसिस्टेंसी नाम की भी कोई चीज होती है my Lord, consistency नाम की। और चूंकि 14 तारीख से एक बार फिर से सीरीज शुरू हो रही है तो ये स्ट्राइक रेट वाला जो 14 है वो एक बार फिर से निकल कर सामने आ रहा है। ये वो लोग कर रहे हैं जिन्हें इंडिया से व्यूज, इंडिया से सब्सक्राइबर चाहिए होता है। बाद बाकी यही लोग जब आप लोग 10 विकेटों से किसी टीम को हराते हैं, इंग्लैंड को हराए, इंडिया को हराए, उस दिन आपको स्ट्राइक रेट का नहीं पड़ा था, उस दिन स्ट्राइक। अरे भाई आखिरकार होता मैच जीतना, जब बाबर और रिजवान आपके मैच जिता रहे हैं, कमजोरी आपके लोअर ऑर्डर में है, आप रिजवान, ये मोहम्मद नवाज को ठीक करो, इफ्तिखार चाचू को ठीक करो, जो नीचे 3 4 नंबर 5 नंबर पे खेलते हैं, जब वो कंसिस्टेंसी रन ही नहीं बनाएंगे तो अकेला बाबर और रिजवान तो सब नहीं करा पाएंगे ना। सिर्फ दो ही प्लेयर तो नहीं खेलते, 11 प्लेयर खेलते हैं ना। तो मैनेजमेंट उसको ठीक नहीं कर रही है, बाबर और रिजवान को अलग कर दो, इनकी जो है मंशा पूरी हो जाएगी। मैं फिर कह रहा हूं, जितने तुम्हारे पिछवाड़े में ताकत है उतना लगवा लो, लेकिन कोई माइका लाल पैदा नहीं हुआ है कि बाबर और रिजवान की opening jodi को तोड़ पाएगा। और तोड़ भी दिया ना तो opening jodi इतना ज्यादा हगेगा कि आप खुद बोलोगे नहीं बाबर और रिजवान ही ठीक थे, इनको फिर से ओपन करने के लिए लेके आओ। ये मैं ओपनली बोल रहा हूं, आप आजमा के देख लेना, 2 सीरीज, 3 सीरीज, 4 सीरीज, जितना आजमाना है आजमा के देख लेना। सैम अयूब को भी Babar Azam बनने में ना साल लग जाएंगे, बहुत साल लग जाएंगे, और फिर जाकर आपको रियलाइज होगा कि रिजवान क्या थे और बाबर क्या थे। बस इतना ही कहना है। रिकॉर्ड्स अगर आपको मेरे से बेहतर पता है तो आप इस वीडियो के रिप्लाई में जो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। बात बाकी यही कहना था कि मेरी निगाहों में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट इतिहास में बाबर और रिजवान से बढ़िया जोड़ी अब तक कोई पैदा नहीं हुई है। धन्यवाद।